नमस्कार दोस्तों, Smrithy'sKitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे sabudana kheer। इसमें है खीर और टिक्की दोनों का स्वाद। तो देखिए ये वीडियो। इसके लिए लीजिए एक कप साबूदाना। इसे एक घंटे तक दूध में भिगो के रखिए। एक घंटे बाद हम इसे पैन में लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे आधा लीटर दूध। जब sabudana kheer बनाते हैं इसे मिक्स करते रहना होगा, नहीं तो ये पैन से चिपक जाएगा। दूसरे पैन में लीजिए एक कप शक्कर। इसमें डालिए आधा कप पानी। पूरी तरह मेल्ट हो चुका है। अब हम इसे खीर में डालेंगे। अब पाउडर करेंगे 10 ग्राम बादाम, 10 ग्राम कैशू। इस पाउडर को दूध में मिलाते हुए डालेंगे। कैशू बादाम पेस्ट दूध में मिला के ऐसे डालेंगे खीर में। के लिए थोड़ा सा इलायची, नेचुरल केसर डालेंगे ताकि कलर और फ्लेवर अच्छा रहे। देखिए कितना मस्त लग रहा है हमारा ये sabudana kheer। हम टिक्की बनाएंगे। इसके लिए लीजिए एक चम्मच घी, 10 ग्राम कैशू और किशमिश लेते हैं, 10 ग्राम पिस्ता। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। दूसरे पैन में एक चम्मच शक्कर लेते हैं। इसमें डालेंगे एक चम्मच पानी। स्ट्रिंग कंसिस्टेंसी तक इसे उबाल लेते हैं और बाद में इसमें डालेंगे नट्स। जैसे नट्स की टिक्की बनाते हैं ऐसे। एक स्ट्रिंग कंसिस्टेंसी होना बहुत ज़रूरी है। इसे ठंडा होने पर माश करेंगे। ये नट्स बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। ये देखिए कितना मस्त बना है हमारा sabudana kheer। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करें और ज़रूर शेयर करें।